मैं मुस्लिम हूँ तू हिंदू है है दोनों इंसान ला मैं तेरी गीता पढ़ लू तू पढ़ ले कुरान अपने तो दिल में है दोस्त बस एक ही अर्मान एक ठाली में खाना खाए सारा हिंदुस्तान नमस्कार गोरकपूर न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पूजा वर्मा आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर गोरकपूर न्यूज के सर्प्रायो जखे मठकू मंगलम तावर गोलगर गोरकपूर सहजनमा थाना छेत्र में दबंगो ने धीरश पाणने को मारी गोली अस्पतार ले जाते समय रास्ते में हुई मृत्यू एससपी ने कहा परीचिनों के तहरीर के आधार पर मुकदना पंजिक रितकर की जाएगी आगे की कठोर कारिवाही लूट करने वाले तीन अभ्युक्तों को गैमपिर गंस्ताने के पुलिस ने 24 गंटे के अंदर किया गरिफतार लूट का एक मुबाइल पर्स वाहन की चाबी एक मोटरसाइकल किया बरामत पेटा जेल सुतंता दिवल्स पर गुरकपूर रचेगा देशब्रक्ति का नया एतिहास विश्व इसतर ये परेटन केंदर रामगर ताल पर रास्ट्रगान के एतिहासिक आयोजन की है तैयारी तिरंगा लेकर शामुहिक रास्ट्रगान गाएंगे एक लाख लोग जशने आजादी पर परेटन संग उम्रेगा देश प्रेम का जवार एक लाख लोग हाथों में तिरंगा लेकर गाएंगे वंदी मात्रम और जनगर मन ग्राम पिप्रा मुगलाना में एक महिला का शतुधन निशाद के खेत्र में गाड़ा मिला शव मौकी पर पहुँची पिप्राई स्थाने की पुलिस ने शौको कबजे में लेकर भीजा पोस्ट मॉर्टम के लिए स्पी नौर्थ ने कहा मुर्टक की मा की तहरीर पर दामाद के उपर दहीज हत्या का मुकद्म पंजिक रित कर की जा रही है विधिक कारिवाही सुतंता दिवस पर सभी भीड़ भाड़ वाले शेत्रों में पुलिस की रहेगी ड्यूटी अराजक तत्तों पर पुलिस की रहेगी नजर ADG जोन ने कहा बिना पर्मिशन के ना निकाले कोई रैली या जुलूस आजादी की 75 अमरित महसो कारिकरम के तहट ADG जोन अकिल कुमार ने 112 के पियार वी वाहन के तिरंगा रैली को छंडी दिखा कर पुलिस लाइन से किया रवाना तिरंगा वाहन रैली का तेनुआ प्लाजा पर जिलादिकारी वैसेस्पी ने धवजा रोहर कर किया समापन विवाजन विवीशिका इसमिती दिवस के औसर पर शांस्कृतिक एवं सूशना विभाग द्वारा अभी लेग एवं छाया चित्र प्रदर्शनी का किया गया आयोजन भाजपा के चेत्र अध्यक्ष डॉक्टर धर्मेंदु सिंग ने चाया चेत्र प्रदर्शनी का फीता काट कर किया शुभारम कहा 14 अगस्त को भाजपा मना रही है विभाजन विवीशका के रूप में प्रदर्शनी के माध्यम से विभाजन को किया जा रहा है प्रदर्शित आजादी की 45 सतनता दिवस की पूर्व संधिया पर सपाईयों के द्वारा जिला अध्यक्ष अधीश यादों के निर्थितों में पार्टी कार्याले से गांधी प्रतिमा तक निकाला गया पैदल तिरंगा यात्रा अमर शहीदों के बलिदान को किया गया याद महिला पुलिस कर्मियों द्वारा पुलिस लाइन से निकाले गी तिरंगा यात्रा को एम्स गुरखपूर की डिरेक्टर डॉक्टर सुरिखा किसोर ने हरी जहन्दी दिखा कर किया रवाना कहा हर छेत्र में महिलाओं का समाज में पूर्ण रूप से समानांतर है योगदान नगरायक तविनार सिंग के देख्स्ता में महिलाओं के स्वैम सहयता समुह एवं वित्य संस्थाओं के साथ व्रिहत गोस्टी का किया गया आयोजन कहां महिलाओं की आय को दुगना करने के लिए संगोस्टी का हुआ आयोजन आजादी के 75 वी वर्सगात योम आजादी के अमरित महसो के उपलक्ष में फायर सर्विस द्वारा निकाला गया भवित तिरंगा यात्रा सीएफ फो डीके सिंग ने कहा तिरंगा के माध्यम से किया जा रहा है जन जागरण आजादी के 75 वी अमरित महसो कारिकरम के तहत भात स्काउट और गाइड गोरकपूर इकाई के द्वारा निकाला गया साइकल तिरंगा यात्रा देश को आजाद कराने वाले वीर अमर्शहीदों को किया याद और विभाजन विषिका इसमिती दिवस पर भार्टी जन्ता पार्टी के कारिकरताओं द्वारा निकाला गया मौन जुलूस कहा 14 आगस्त 1947 को लाखों लोग बेघर और हजारों की संक्या में कतल हुए थे उसी के संदर्व में मनाया गया विभाजन विषिका इसमिती दिवस अब खबरे विस्तार से सहजनवा थाना शेत्र में दबंगो ने धीरजपांदे की ऊपर चलाई गोली वहीं घटना की सूशना मिलने पर मौके पर पहुची सहजनवा थानी के पुलिस ने घायल को जिला अस्पताल में करवाया भरती जहां पर डॉक्टरों ने मृत्ति उस घोशित कर दिया जिसके एहम सुराग मिला है परिजनों के तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजिकृत किया जाएगा घटना में जो भी दोशी होगा उनको गिरफतार कर जेल भीचा जाएगा इस संबन में गुरगपूर नियूस से बात करते हुए SSP डॉक्टर गौरफ क्रोवर ने कहा जो भी तहरीर कराई जाएगी ततका लुक्ति मुकदमा पंजिकृत कर जो भी इसमें दोशी है जिनका भी इसमें रोल है सबके उपर बहुत कठोर कारवाई जल्दी मारे जाएगा जितनी जल्दी पॉसिबल होगा हम गिरफतारी करेंगा कठोर करेंगा कैमपिय गंज थाने की पुलिस ने 24 घंटे के अंदर लूट करने वाले तीन अभी इखतों को गिरफतार किया है जिसके संबंध में स्पी नॉर्थ मनुश कुवार रवस्ती ने बताया कि मुक्विर की सूशना पर तीन अभी इखतों को गिरफतार किया गया है जिनके पुतर राम मिलन निवासी ग्राम महावन खोर थाना कैमपियर गंज चनपदगोरकपूर के रूप में हुई है जिनके पास से लूट का एक मुवाइल पर्स वाहन की चाभी एक घटना में प्रिक मोटर साइकल वा कागजात को परामत किया गया है एसपी नौट ने बताए कि तीनों अभियोगते लूट की घटना में वांगशित थे जिनको गिरफतार का जेल भेज दिया गया गिरफतार करने वाली पुलिस टीम में केंपिर गंस थाना प्रभारी रंजीत सिंग, वरिस उपनिरिक्षक राकेश कुमार सिंग, उपनिरिक्षक कमलेंद्र सिंग, मधुरेश त्रवेदी, सर्वर आलमन, रावीन रिपाल, कॉंस्रिबल उतकर्ष यादव, विपिन कुमा वर्मा, मुकीश कुमार शामिल रहे, इस संबन में गुरकपुर नियुस से बात करते वे स्पी नौर्थ मिलोश कुमार अवस्ती ने कहा, एक हजार रुपए, पैन कार्ड, मुबाइल और जो काग्याद से, वो सभी बरामत किये गए हैं, अब उक्तों को गिरतार कर भी जेल बेज़े जा रहा है, विश्विस्तर ये परिटन केंडर के रूप में निक्रा रामगर ताल, यो तो हर दिन सैलानियों से गुलजार रह और सर होगा तिरंगे के रंग में सरावोर एक लाख लोगों के एक साथ एक स्वर में राष्टगीत और राष्टगान के गायन का, इस आयोजन के शूत धार गोरकपूर विकास पाधी करण के उपाध्यक्ष प्रेम रंजन सिंग इसे पीम मोधी और सीम योगी की राष्ट प्रेणा को समर्पित करते हैं, रामगर ताल वास्थान है जहां पांच वर्स पहले तक लोग आने से कतराते थें, मुखी मंट्री योगी आदितिनात के विजन से हुए विकास और सौंधियकरन के कारियों से अब यह पर्यटन का प्रमुक केंडर और नए कोरकपूर की में जब मोदी योगी सरकार आजादी की 75 वर्स पूर्ण होने के उपलक्ष में आजादी का मृत महस्व मना रही है, इससे रामगर ताल को जोड़कर यादगार आयोजन की पहल की है गोरकपूर विकास प्रादी करण जीडिये ने जीडिये के उपाध्यक्ष प्रेम रिंजन सिंग के मुताबिक 133 दिवस की शाम 6 बजे रामगर ताल शेत्र में एक लाख लोग हातों में रास्चे ध्वज लेकर वंदी मातरम और जनगर मन का सामोहिक गान कर गुरकपूर का नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज करा देंग इस कारेकरम की रूप रेखा को अंतिम रूप दिया जा चुका है आयोजन के दौरान यातयात वस्ता सुगम रहे इसे लेकर यातयात पुलिस भी प्रबंधन में जुट गई है जीडिये के पार्किंग शेत्र में इस खास औसर पर पार्किंग सुलक नहीं लिया जाएगा चलते वहीं से वर्चुल जुडेंगे आयोजन में युवाओं की सरवाधिक भागीदारी होगी इसके लिए विश्व विद्याले प्रवध्योगी की विश्व विश्व विद्याले मेडिकल कॉलेज समय तमाम स्कूल कॉलेजों को आमंतरन पत्र भीजा जा चुका है सभी से यह निवेदन किया गया है कि वे अपने साथ रास्ट्रे ध्वच लेकर आएं हाला कि किसी कारणवस तिरंगा लाने से चूक गये लोगों के लिए पचास हजार रास्ट्रे ध्वच की विवस्था जीडिये की तरफ से की गई है राश्ट्रगीत और राश्ट्रगान का सामोहिक गयन भले ही शाम छे बजे होगा लेकिन इस दोरान रामगरताल शेत्र में लगे इन बिल्ट साउंड सिस्टम वाले पोलो पर दिन भर देशभक्ती के गीत लोगों में जोस भरते रहेंगे आयोजन को भावे बनाने के लिए रामगरताल इस्तित समुचे नौकायन शेत्र वत्ताल के सामने इस्तित महंत दिगुजेनात पार को रंग भी रंगी रोशनी से सजाय जा रहा है इसके साथ ही यहां देशभक्ती के माहौल को परवान शुड़ाने के लिए एर फोर्स बैंड को भी आमन्त रित किया गया है इस जोरां सांस्कृतिक कर्मियों की अलग-अलग चोलियां देशभक्ती परक कारेक्रमों की प्रस्तुतियां करती रहेगी पिपराई स्थाना शेत्र के ग्राम पिपरा मुगलान में एक महिला का शव सत्रधन निसाथ की खेत में गाड़ा मिला वहीं घटना की सूशा मिलने पर पिपराई स्थाने की पोलिस द्वारत अतकाल घटना अस्थल पर पहुँश कर शोग को बरामत किया जिसकी पेचन ग्राम पिप्रा मुगलान की गीता देवी की पुत्री राधिका के रूप में हुई शोग को कबजे में लेकर पोस्पॉर्टम के लिए भेज दिया गया है जिसके सम्बंद में स्पि नॉर्फ मनोश कुमार अवस्थी ने बताया की हत्या के कारणों को जाने के लिए पूस्ताच की जा रही है मृतिका के मातागीता देवी दौरा अपने दामाद के खिलाफ दहिश हत्या के सम्बंद में तहरीर दी गई है जिसके खिलाब मुकदमा पंजिकृत कर विधिक कारवाई की जा रही है इस संबन्द में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए S.P. North मनुश कुवार अवस्थी नी कहा आज प्रत थाना पिपराईच पर ये सूचना प्राप्त हुई कि एक अग्यात महला का शव सत्रुगन निशात के खेत में गाड़ा गया है इस सूचना पर थाना पिपराईच की पुलिस मौके पर पहुचि और तदकाल शव को बरामत करके और उसकी पहचान कराई उसकी पहचान ग्राम पिपरा मुगलान की श्रिमती गीता देवी की फुत्री के रूप में हुई उसको पोस्पार्ट पंचायत नामा करके और पोस्पार्टम के लिए अस्पताल बेजा गया जिसे मृत्व का कारण जाना जा सके इसी समंद में श्रिपती कीता देवी द्वारा अपने दामात को नामित करते हुए दाई जत्या के समन में तहरीर दी गई जिसपे की दाई जत्या का मुगदमा पंची करत करके वेचना की जा रही है ADG जोन अखल कुमार ने सुतंता दिवस की सुरक्षा वेवस्था पर कहा कि आजादी का 75 सुतंता दिवस सभी जगों पर धुमधाम से मनाया जा रहा है सभी कारेक्रमों में आयजकों से संपर करके पुलिस की वेवस्था की जा रही है जिससे किसी को किसी तरह की समस्या ना हो उन्होंने बताई कि सुतंता दिवस पर सुरक्षा वेवस्था को बढ़ा दिया गया है सभी भीलभार वाले छेट्रों में पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगाई जाएगी इसलिए सभी आयोजकों से अनरोध किया गया है कि आयोजक प्रशासन से सहीयोग लेकर ही कारेक्रम करे जिससे पुलिस की कारेक्रम अस्थल पर जूजी रहे और कारेक्रम शाकुसल संपन्य हो से के इस संबन में गौरकपुर नियूज से बात करते भी एटीजी जोन अकिल कुमार ने कहा 15 गस्त है सभी जगा धूमदाम से कारेक्रम मना जा रहे हैं पुलिस की वेवस्ता हर कारेक्रम में आयोजोकों से समंझत करके करी जा रही है सभी जगा डिप्लाइमेंट रहेगा जितने भी भी भार के स्थान है वहाँ डिप्लाइमेंट रहेगा जो कारीकरम करें आयोजोंकों को वो सुझाओ भी है कि कोई अपने मन से कारीकरम ना करें प्रशाशन के सहयोग ले पुलिक सजीक है और अच्छे दंक्से कारीकरम करा जाएगा अब वक्त चुला एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक पी जाने से पहले एक नजर सुर्खियों पर सहजन मताना छेत्र में दबंगों ने धीरश पाणने को मारी गोली अस्पतार ले जाते समय रास्ते में हुई मृत्यू एससपी ने कहा परिचिनों के तहरीर के आधार पर मुकदना पंजिकरत कर की जाएगी आगे की कठोर कारिवाही लूट करने वाले तीन अभ्युक्तों को गैम पिरिगन स्थाने के पुलिस ने 24 घंटे के अंदर किया ग्रिफतार लूट का एक मुबाइल पर्स वाहन की चाबी एक मोटरसाइकल किया बरामत भेचा जेल सुतनता दिवल्स पर गुरकपूर रचेगा देशब्रक्ति का नया एतिहास विश्व इस्तरिये परेटन केंदर रामगर ताल पर रास्ट्रुगान के एतिहासिक आयोजन की है तैयारी तिरंगा लेकर शामुहिक रास्ट्रिगान गाएंगे एक लाख लोग जशने आजादी पर परेटन संग उम्रेगा देश प्रेम का जवार एक लाख लोग हाथों में तिरंगा लेकर गाएंगे वंदि मात्रम और जनगर मन ग्राम पिप्रा मुगलाना में एक महिला का शतुधन निशाद के खेतर में गाड़ा मिला शव मौकी पर पहुची पिप्राइस थाने की पुलिस ने शौको कबजे में लेकर भीजा पोस्ट मॉर्टम के लिए स्पी नौर्थ ने कहा मृतक की मा की तहरीर पर दामाद के उपर दहीज हत्या का मुकदन पंजिक रित कर की जा रही है विधिक कारिवाही सुतंता दिवस पर सभी भीर भाड़ वाले शेत्रों में पुलिस की रहेगी ड्यूटी अराजक तत्तों पर पुलिस की रहेगी नजर ADG जोन ने कहा बिना पर्मिशन के ना निकाले कोई रैली या जुलूस आजादी की 75 अमरित महसो कारेकरम के तहट ADG जोन अकिल कुमार ने 112 के पियार वी वाहन के तिरंगा रैली को चंडी दिखा कर पुलिस लाइन से किया रवाना तिरंगा वाहन रैली का तेनुआ प्लाजा पर जिलादिकारी वे सस्पी ने धवजा रोहर कर किया समापन विवाजन विवीशिका समिती दिवस के औसल पर शांस्कृतिक एवँव सूशणा विवाग द्वारा अभी लेक एवँँच्छाया चित्र प्रदर्शनी का किया गया आयोजन भाजपा के चेत्री अध्यक्ष Dr. धरमेंदर सिंघ ने 26 चेत्र प्रदर्षिनी का फीता काट कर किया शुभारम कहा 14 अगस्थ को भाजपा मना रही है विवाजन विविशका के रूप में प्रदर्षिनी के माध्यम से विवाजन को किया जा रहा है प्रदर्षित आजादी की 45 सतनता दिवस की पूर्व संधिया पर सपाईयों के द्वारा जिलाद्ध्यक्ष अधीश यादों के निर्थितों में पार्टी कार्याले से गांधी प्रतिमा तक निकाला गया पैदल तिरंगा यात्रा अमर शहीदों के बलिदान को किया गया याद महिला पुलिस कर्मियों द्वारा पुलिस लाइन से निकालेगी तिरंगा यात्रा को एम्स गुरखपूर की डिरेक्टर डॉक्टर सुरिखा किसोर ने हरी जहन्दी दिखा कर किया रवाना कहा हर छेत्र में महिलाओं का समाज में पूर्ण रूप से समानांतर है योगदान नगर आयक तेविनार सिंग के देखस्ता में महिलाओं के स्वैम सहयता समुख एवं वित्य संस्थाओं के साथ व्रेहत गोस्टी का किया गया आयोजन कहां महिलाओं की आयक को दुगना करने के लिए संगोस्टी का हुआ आयोजन आजादी के 75 वी वर्सगार्ट योम आजादी के अमरित महसो के उपलक्ष में फायर सर्विस द्वारा निकाला गया भव तिरंगा यात्रा CFO DK सिंग ने कहा तिरंगा के माध्यम से किया जा रहा है जन्जागरण आजादी के 75 वी अमरित महसो कारिक्रम के तहत भात स्काउट और गाइड गोर्यकपूर इकाई के द्वारा निकाला गया साइकल तिरंगा यात्रा देश को आजाद कराने वाले वीर अमर्शहीद को किया याद और विभाजन विभीशिका इसमिती दिवस पर भार्टी जन्ता पार्टी के कारिकरताओं द्वारा निकाला गया मौन जुलूस कहा 14 आगस्त 1947 को लाखों लोग बेघर और हजारों की संक्या में कतल हुए थे उसी के संदर्व में मनाये गया विभाजन विभीशिका इसमिती दिवस पेगस निसान गुरणपूर का एक मात्र निशान डस्टन का एक्स्क्लूसिव शोरूम और वर्क्शॉप जी हाँ सही सुना आपने जिन गाडियों के खरीदने के लिए या सर्विसिंग के लिए आपको गुरणपूर से बाहर जाना पड़ता था अब पेगस निशान लाए हैं ये सारी सुविधाएं एक ही छट के नीचे पेगस निशान सेल्स सर्विसेस एन स्पेर्स भारत पेट्रोलियम के अपोजिट नौसर गुरणपूर हमारी तरफ से विसेस ओफर निसान डस्टन गाड़ी की खरीर पर फ्री इंसुरेंस कंडिशन्स अपलाई हमारी तर में और चर एक हमारी तर स्ब्सक्रावें नौसर भाव जया जब भावाराई हमारी जा़ी बावब लावाई कर दो कर दो कर दो जर खो झाल रोयल लगों की रोयल परशन रे रोयल चाय पटको मंगलम टावर गोल घर के यहां कपड़े खरीदे भी सिलवाई भी और ड्रैकलिंग भी करमाएं दो की ड्रैकलिंग पर एक कपड़ा मुथ्ट फ्री होम डिलेवरी और पिकप के लिए कॉल करें 9044663300 ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आजादी के 75 अमरित 900 कारेकरम के तहट पुलिस लाइन से UP 112 के पियारवी वाहनों की तिरंगा रेली निकाली जिसका शुभारम ADG जोन अकिल कुमार ने तिरंगा जंडा दिखा कर रवाना किया जो की तेनुआ प्लाजा पर जाकर समाप्त हो गया इस रेली में UP 112 की 74 पहिया पियारवी वाहन वाच्छे दो पहिया पियारवी वाहन शामिल रहें तेनुआ टोल प्लाजा पर जलादिकारी गुरगपूर द्वारा रास्टी धोच को फैरा कर मार्ज पास्ट कर तिरंगा रैली का समापन किया गया जिसके संबन्द में ADG जोन अखिल कुमार ने बताए कि पियार वी 112 की दोरा तिरंगा याच्छा निकाला गया है जो तेनुआ टोल प्लाजा पर जाकर समाप्त हुआ उन्होंने कहा कि आजादी के अमित महस्तों के तहरत या सभी कारे करम आईजित हो रहे हैं 112 का कारे बहुत ही सराहनी हैं जो किसी भी गटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुस्ती है इस समन्द में गुरकपुर्णी उससे बात करते हुए एड़ी जी जून अकिल कुमार ने कहा जी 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 ने कहा बहुत है वेज़ी जी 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 कहा है तो अधिजे कहा है झाल कुछNote के पार्ज़। ब्हुपतिक पंण今 बेफके को बार्ज़। बस्द़कर भार्ज़। भार्ज भाज़। गल्वार ब्यूबरी झालियो दो है यदित तो. यब यदिधनारी गुड़ी है भॉषी Karma करो वहाई निदोन रॉदी वहाई पिर सुभारी ते हुआडे जष अदेना कुछ़ में भॉषी जुब यदी सुभारी पॉब भॉब दूदा करे काैं ए? बड़ना है? बड़ना है, बड़ने हैं। कर दो अपक्साला कर दोिट से घडाव कर दो बाह Caesar को जो जो से सबस्काल प्रावको कर दो दो में। झाल पुछ भाल प्यारवी जो उत्तरपदेश पुलिस की रिस्पॉंस टीम है उसकी आज भव्य यात्रा निकाली गई है भरव रूट माच निकाला गया है समस्तर जो 112 की गारियां है वो एक निर्धारित मार्ग में होते वे गीडा टोल प्लाजा पे जाएगी जहां रास्टर धाज का दोज जिलों में ये कारिकरम किया गया हर जिले में 112 की रिस्पॉंस टीम्स की आज रूट माच निकाली गई है 112 जो हमारी रिस्पॉंस टीम्स हैं इनका बहुत उत्किस पदर्शन रहा है और मानिनिये मुक्रमंत्री योगी जी के नित्रित में जो पुलिस को क्लियर मैंडेट मि जिला हुआ है उसके क्रम में हम लोग ग्राउंड रिस्पॉंस बहुत अच्छा दे पा रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे जहिल विभाजन विभीशिका इस्मिर्ती दिवस के आउसर पर सांस्कृतिक एवं सुचना विभाग द्वारा योगी बाबा गंभीर नात प्र कारिकरम के तहत सभी लोग अपने घरों पर तिरंगा लगा रहे हैं जिसके लिए परधान मंतरी मोधी को धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने नागरिकों के अंदर देश भक्ती का जज़बा पैता किया है 14 अगस को विभाजन के विभीशिका के रूप में भाश्पा मना रही है जिसके लिए चाया चित परदर्शनी लगाई गई है जिससे सभी लोग विभाजन की स्मिर्टियों से आउगत हो सकें और विभाजन से हुए समस्याओं के बारे में जान सकें कि कि किस तरह की तरास्दी जहेल करके देश आगे बढ़ रहा है उन्होंने बताए कि हर अगर अध्यश राजेश गुपता जिला सूजना अधिकारी परशान श्रीवास्तो सहित आने लोग मजूद रहे इस समन्द में गुरगपूर नीउस से बात करते हुए मलसी वभाजपा के छेतरी अध्यश डाक्टर धर्मेन सिंग ने कहा करते हैं झाल झाल बाल नहीं एप नहीं एक प्रफ से प्रफ जाभंक दित्कामरा नहीं एक एक जार मिया है गप प्रफ जाब बाले या या याईदा है ये वह वी कि थीया इवा थे कि महास्मा Гाμhma gण तक आए आजय को ने अचानक 147 हो की अचानक छार कून 1947 को ऑजय के दस्तवेश परच अचान clear नंतना इन Metal आए आए अपिलालाई रखी तौर स्यावदा शावन निए जावगता है हिच रुवालाई प्रीजि कीमाइट दो किरेडियार जाओ जो हो जो है अशचा है एक किरेंग तो किरेंगा आए नोरि बादी तो किलेक्साट काल्ग बीदवे longo है कीजिफ परहन है ... कीजिर, आपकेजिन, सेलग जोगा स्वेजर कीजिफ शके पमा मैं झाय। कर दो जा कि एक कि एक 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 गुछ की एक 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 खा है जए टो एक डब एक एक कि एक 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 ऑलागा जारो हम पाह, हम केहाभना के गुर्णों मुश् Manuel 1 और पता सिंहा खिरें खाद सिंहाएं मैं देश के सस्वी प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी जी का आभार प्रकट करना चाहता हूँ चिनों ने आजादी के 75 बर्स अमरित महुत्सों को पूरे देश वासियों को एक आहवान करके कि हर घर किरंगा अभियान एक देशभक्ति का जजबा पैदा किया है आज बिशेशकर 14 अगस्त बिभाजन की बिविश्का दिवस के रुब में पूरे देश भर में भारती जनता पार्टी इसको मना रही है और उसमें किस प्रकार से बिभाजन के समय क्या दर्द था उस पूरे इस्पृतियों में सजाने के लिए उसको एक रूप देने के लिए पार्टी ने जगा जगा पर एक प्रदर्शनी का आयोजन किया है गुरक पूर जिला और महानगर ने मिलकर के भी यहाँ एक प्रदर्शनी का आयोजन किया है सरकार और संगठन दोनों मिलकर के इस काम को कर रहे हैं और उसी प्रदर्शनी का अलोकन हम सब यहां कर रहे हैं यह बाते हैं बता सकें अस्मिर्तियों में वो रख सकें किस प्रकार की त्रासती झेल करके यह देश आगे बढ़ रहा है और मोदी जी आज उनके नेतरित में पूरे देश में जो हर घर तिरंगा अभियान का घारगरम चला एक निश्चित रूप से लोगों में एक देशभक्ति का भाव पैदा हुआ है और उसी भाव को जागरन करने के लिए बिविन प्रकार के आउजन को रहे हैं आजादी के 75 वे सोतंता दिवस की पूर संधिया पर सपाईयों ने जिलाध्यच ओधेश यादो के नेतरित में बेतिया हाता इस्तित पार्टी कार्याले से गांधी परतिमा तक तिरंगा पद्यात्रा निकाला जिसके संबन में सपा के दिलाध्यच ओधेश यादो ने बताया कि राष्ट्री अध्यच के निर्देश पर सपा के लोग 8 अगस से हर घर तिरंगा लगवाने का कार कर रहे हैं जिसको देखते हुए सोतंता दिवस की पूर संद्या पर तिरंगा यात्रा निकाला गया है जो पार्टी कार्याले से होते हुए पांडे हाता, घंटा घर, रेती चोग, नखास चोग, घोश कंपनी होते हुए टाउन हाल गांधी परतिमा पर समाप्त हुई उन्होंने बताया कि समाजवादी पार्टी ने गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोरन को जनांदोरन बनाया था, जैपरकाश नारायन, डाक्टर राम मनुहलोहिया, अरुडा आसिफ अली, उशा मेता के साथियों ने ब्रिटिश सामराज की चूले हिला दी थी, सोतंता सं घर्ष के बाद सोतंत भारत में भी समाजवादी तिरंगे की शान बढ़ाने में लगे रहे हैं, समाजवादी पार्टी ने 9 अगस से 15 अगस 2022 तक घर घर तिरंगा अभियान चला कर आजादी की विरासत को आगे बढ़ाया है, इस उसर पर महानगर अध्यच क्रेश कुमार तिर पाठी, प्रहलाद यादो, यश्पाल रावत, अखिलेश यादो, रुपावती बिलदार, जैप्रकाश यादो, बिंदा देवी, सिंहासन यादो, राम जतन यादो, अशोक यादो, राम नाथ यादो, हरी यादो, दयाशंकर निशाद, राहुल यादो, तुशीला भारती सुमन पासवान बाबुराम यादो सूरज जैसवाल अभितोश गिरी देवेन भूशर निशाद राजेंद यादो विक्के निशाद बाबुराम विश्युकर्मा जोती यादो अभिशेक यादो किर्ति रिधी पांडे अमर अग्रेहरी चंदरभान परजापती सहीत आने लोग मौजूद रहे इस समन्द में गोरकपूर नियूस से बात करते हुए सपाके जिला अध्यश ओधेश यादो ने कहा लुक्तायी चिंद वार अभिशेक पांडे मौजू अ एक meुट को आट कैन के लुक्ता इस साले पिहरी चंदीप हार अग्रेश करते हैति का CH हॹराइब कि शामपसि पार्टमा हे देव बनात्र कंदान हारण गर्टमा गंदिंग भाराच बातागी जांपराच थार सुप्राच लिए कि आवान पर माने प्रदेश चद्यक जी के निर्देश पर 9 अगस्त करांती दिवस के उसर से पूरे उत्तर प्रदेश में समाजवाधी पालिटी के लोग हर घर तिरंगा लगवाने का काम कर रहे हैं उसी कड़ी में आज गोरकपुर में सुतंता दिवस की पुर्व संध्या पर आज तिरंगा यात्रा गोरकपुर में निकालने का काम हम लोग कर रहे हैं हम लोगों को बताना चाहते हैं कि वो लोग जिन लोगों ने आजादी के समय से तिरंगा का अबमान किया सिर्फ एक रंग की बात किया आज वो लोग तिरंगा को सम्मान देने की बात करते हैं इस देश समाजवादियों ने अभियान चलाया घर घर जा करके कि आजादी की लड़ाई में समाजवादियों ने अपने कुर्वानिया दी हुन बहाया और आज अपने उन्हीं पापों को धुलने के लिए कुछ लोग तिरंगा घर घर लगाने की बात करते हैं इस अभियान को समाजवादी कारकरता एक एक घर जा के सफल कर रहा है उसी अभियान की कड़ी में आज तिरंगा यात्रा समाजवादी पार्टी निकाल रही है आजादी के पच्छतरे वरष गाट की उपलक्ष में मनाए जा रहे आजादी के आमरित महोसों के तहत पुलिस लाइन से पुलिस अधिच्छक उत्तरी मनोज कुमार अवस्थी वा पुलिस अधिच्छक अपराद इंदू परभा सिंग छेतरादीकारी चौरी-चौरा परशाली गंगवार के नेत्रित में महिला पुलिस कर्मियों द्वारा तिरंगा यात्रा निकाला गया जिसका शुबारम एम्स की डारेक्टर सुरेखा किशोर द्वारा किया गया आपको बता दें कि महिला आर्ची वा पुरुष आर्ची सम्मिलित होकर गगन बेदी नारों के साथ सुतंता दिलाने वाले उन वीर सपूत्नों को याद करते हुए शहर के विभिन रास्तों से होते हुए हर घर तिरंगा लगाने के लिए आम जन्मानस को प्रेरित किया जिसके संबन में एम्स की डियरेक्टर डाक्टर सुरेखा किशोर ने बताया कि आजादी की अमरित महोसो की उपलक्ष में सभी पुलिस कर्मी तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं तिरंगा यात्रा में सभी महिला आर्चियों ने बढ़ चड़कर भाग लिया तथा पुरुष और महिलाएं मिलकर काम कर रहे हैं और आजादी का अमरित महोसो मना रहे हैं पर्धान मंत्री नरेंद मोदी एवं मुख्यमंत्री योगिया दितनात को धन्यवाद करते हुए कहा कि इनका महिलाओं के उत्थान के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा है पुलिस मेडिकल सहित हर छेत में महिलाओं का पूर रूप से समान अंतर योगदान है इस होसर पर पुलिस अदिच्छक उत्तरी मनोज कुमार अवस्थी, स्पी क्राइम इंदू परभा सिंग, सियो चौरी चौरा परशाली गंगवार सहित अनपुलिस कर्मी मौजूद रहे इस समन में गोरकपूर नियूस से बात करते हुए एम्स गोरकपूर की डारेक्टर डाक्टर सुरेखा किशोर ने कहा अवस्थी, स्पीन से समय निकाओ कि हमें अनुगली कि आए, थैंजी राव और अब मैं नाम से मोज करूंगी कि वो थैंगा माज को शाओ करें आए जी जिए अनुगली के एम दॉ एंगली कुई जाओ मेरने के अए, उस समय पूर्द condemnसे में और को जगकली किसों कि जाही ने लेगी कि माज थैंग। अब घटे किशमली की थारो, कि इसान हो एम पर दॉत कि थार्सेश पर ओवा है यौर्ट बहलती पोर चया और करें में करेंजर नखर एक películaओ करेंजर एकison दोलन sitä है करेंजर करांक एक राक में कर दो काई करेंजर छोलन정이 पुरिदे ऑना पिर रहolो बशन से के प्ताचर नखसे जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग इस साल 75 भी आजादी की वशगाट बना रहे हैं और आजादी का अमरित महत्सव मना रहे हैं और इसी के तहट हमारे आपे जितने भी पुलीस कर्मी हैं वो लोग इस यात्रा को निकाल रहे हैं आजादी के अमरित महत्सव के उपलक्ष में और इंदू प्रभाजी है जो यहां की यह सारा कुछ समाल रही है ग्रोवर जी के गाइडेंस में और हम सारे पुलीस कर्मियों का बड़ा सही होग है इसमें और हमको सबसे जानकर रती प्रसन्नता हुई यहां पर कि हमारे सारे ज के लिए है ही नहीं जहां पर पूर्षों के सासात इस्त्रियों को बिल्कुल समान रुप का अधिकार है और एक तरह से हम यह आजादी का अमरित महत्सव सही में आजादी का अमरित महत्सव मना रहे हैं क्योंकि इसमें हर शेत्र में देखें यूपी में देखें यूपी ख प्रभाजी को जिन्हों ने इसका एक लीडर्शिप ली और अपने अंडर में इस मुहीम को चलाया हमें बहुत-बहुत इनका स्वागत करना चीए और इनका धन्यवात करना चीए और हमारी तरफ से बहुत-बहुत शुपकामना है कि हमारी देश की महिलाएं इतना आगे बढ़ करके इस अरिक्रम में हिस्सा ले रही हैं और एक सच्चे रूप में हमारा देश आजादी मना रहा है आजादी का अमरित महतसव जहांग पर हम अपने दिमाग से अपने mental status से वो कुंठित जो हमा इसके लिए बहुत-बहुत इनका स्थे दिल से शुक्रियादा करना चाहूंगी और इनको बहुत-बहुत बधाई की पात रही है और मैं कहूंगी आप सब लोगों से प्लीज इनके लिए बहुत सभयोग दिया और हमारे मानने मुख्य मंत्री जी का भी धन्यवाद करना च और हर जगह पर देखेंगे, चाहे वो हमारे पुलीस की लाइन हो, चाहे वो हमारा मेडिकल की लाइन हो, हर शेत्र में महिलाओं का पूर्ण रूप से समानतर एक योगदान है, पूरुछ और महिलाओं साथ मिल के काम कर रहे हैं, और इससे बड़ी हमारे देश के लिए के अमरीतम होसों कारिकरम के तहट नगर निगम के नो निर्मिस सदन भाल में तथा नगर आयउक्त अविनाचा सिंग की अध्यष्टा में मईलाओ के सुहत। में तुरा देश आधादी के महसों को अमरीत अविनाचा सिंग के रूप में सिलिबरेट कर रहा है। उसी करम में सहायता समू की महिलाएं, बेहने और बैंक परबंदकों के साथ एक संगोष्टी का आयोजन किया गया जिसमें महिलाओं की आये को दूगना करने के संबंद में और आये को दूगना करने में जो दिक्कतें आ रही हैं उसके संबंद में बैंक परबंदकों से बात भी किया गया तंगोष्टी में रहडी पट्री वालों को भी समझाया गया कि जो 10,000 रुपए का लोन मिल रहा है उस लोन को लेकर अपना विवसाय शुरू करें और लोन की किस्तें समय से भरते रहें उन्होंने कहा कि मुखमंतरी के दिशा निर्देश पर महिला सचक्ति करड के लिए सार्थक पहल होगी इस सम्मन में गुरकपूर नियूट से बात करते हुए नगर आयुक्त अविनाज सिंग ने कहा समय से अच्छा वर्थ करती है तो बहुत अच्छी बाते सुनते हैं और जब महिलाई जाती हैं खादा खोरने के लिए तो एक से एक बार में तो नहीं ही होता कम से कम 10 से 15 वर महिलाओं को तोड़ाया जाता है और शूपर सशाम तर बैठाया जाता है जाता है तो यह सबसे बड़ी ब्राउग्रम है सर अरक काम नहीं करना तो उसी समय बना कर देना ची एक सिस्या किया था बीनाजी का सर कम से कम 6 महीने मैं की बार मेरी हमारे मेरम के सारे स्टाफ गये कि यह सर में कुछ बात किया आज तक इसका एकांट नमबर नहीं मिला कि हम लोग उसको पोड़ा पे चाहाँ है अर्ण में है हम लोगों को बो तरक से दिखा जाता है एनार अर्ण के साथ आज तक नहीं हुआ है और जानस नहीं होगे उनके साथ सारे वीडियो से लेगए है उनका काम भी जदी से वो भी जाता है पर कि मैं जोनी के लिए प्याते बाद जाएंगी जब इनके खाता को लें ये पैसा दे लिया आपको तो आप एन मिली अलाज़ते है ये पामें इंके साथ बहुत बढ़े है मेडम और मंगल वार को पहले मैं बात कर लेता हूं उसके बाद मैलाओं को बेज़ेगा बैसा भी पहले मैलाई चलीए सार हम अपने टाई भी आये थे हम लोगों ने वहां पे ब्लैक राइस विंद ब्लैक राइस के नाम से एक्वियो बनवाया था मैलाओं का ग्रूप बनवाया था जो ग्रूप बनवाया था उस ग्रूप के उन लोगों ने अपने घर में ताले धान की खेकी सुर्टी और दीरे दीरे पिर उसके बाद इतना अच्छा था इतनी डिमांड पड़ी कि मानी मुक्वन्ती जी ने फस्त उसका जो टैकेट अप उन्हों नहीं खई आता मिर्जा है उसके सारा वह मंगाया था वहां पर लखनों में बटवाया था तो धीरे धीरे मिले फिर जिसे आप लोग देखते हों कि कंपोस्ट होता है ठाद होती है लोगों को लगता अब इत्मिक है वहां पर लोग टमाटर था निर्शा था ये सब चीजें टमाटर मटर आप इत्मिक एंगलेंड जाता था इंगलेंड के लोग हा आते और उसे बात करते हैं और उसे पूरा समस्टे थे और उनको उन्सब चीजों को सब फॉरें जाता था बहुत अच्छी उनकी आंधनी होती थी नाबाड के चैर्मेंट सब आयते और माइनाओं के इसी संभू को 25 र आज पूरा देश आजादी की 75 वर्षगाट पना रहा है और हम सभी लोग आजादी के इस महतस्व को अमरित महतस्व के रूप में सेलिब्रेट कर रहे हैं और उसी की कड़ी में 11 तारिक से 17 तारिक तक हर घर दितंगा कारिकरम भी चल रहा है जिसमें की तिथी वार प्रतेक दिन देश भक्ति से परिपूर्ण विविन कारिकरम आयोजित किये जा रहे हैं उसी की कड़ी में आज नगरनिगम गोरकपुर के हॉल में सहीं सहाता समूग की जो हमारी महिलाएं हैं हमारी बहने हैं और बैंक के जो हमारे बैंक प्रबंदग वांके जो अन्य आफ़सर्स हैं उनके साथ एक संगोष्टी का एवजिन किया गया था जिसमें से उनकी बानों की आये को दुगना करने के संबंद में और उस आये को दुगना करने में जो दिक्कते आ रही हैं उनके संबंद में बहुती सार्थक विचार विमर्स हुआ बहुती बानों ने लोन लेने में जो डिटेल से बताया कि कैसे आपको इस प्रकार से आप फॉर्म भरिये इसके अलावा आपको कोई भी दिक्कत नहीं है आपको किसी बीच में मिडिल मैं के बीच में नहीं जाना है और किस प्रकार से आप यहां से लोन लेकर आप आगे अपने वेबसाइब को बढ़ा सकती हैं इसके साथ साथ इसमें बहुत से ऐसे भी लोग ते जो रेड़ी पट्री खुम्चे वाले थे जिनको की स्वानीदी से जो दस अजार का लोन मिलता है और उस लोन को जब चुकता करते हैं तो उसको 20,000 का मिलता है तो उनको भी इस बात के आप पुरा रीपे कर दें तो पुना आप जो है आपको 20,000 लोन मिलेगा उस लोन को लेकर आप अपने वेबसाइब को और आगे बढ़ाईए इसके साथ साथ उनको ये भी बतायागा कि आपको तो जैसे कि जो भी बहने जाडू पोचार डस्टर फिनायल आदी चीजों को निर्माण कर रही है उनके लिए तो नगर निगम अपने आप में एक बहुत बड़ा कस्टमर है जो चीजी हम ओपन मार्केट्स खहिते हैं वह हम चीजे इन बहनों से खहीद लेंगे और ये जो हमारी बहनों को ये रक्षा बंदन का सबसे अच्छी सौगात होगी भेट हो जो रन्गोली प्रतियोका भी आयुज्कित आयुजित पमारी राष्ट्टी सेहरी आजुई का महिला इति सहिता सम читेरें डेंग क्रवंद क्ते सब्सक्रा-अघावर कसि अब्यद्ध होगी को के 75 वर्ष गाट एवं आदादी की अमरित महुस्तों की उपलक्ष में रविवार को फायर सर्विस द्वारा एवं CFO D.K. सिंग के नेतरित में भावे तिरंगा यात्रा निकाला गया जो फायर स्टेशन से निकल कर गड़ेश चोग चेतनाती रहा कचेहरी चोरहा हर योम नग इस तिरंगा के माध्यम से जन जाग रड़ किया जा रहा है उन्होंने कहा कि पूरे परदेश पूरे देश और पूरे गाव में तिरंगा लहराया जाए और हर्ष उल्लास के साथ आमरित महुस्तों के पर्व को मनाएं तिरंगा यात्रा में S.S.O. बिरिज मोहन सिंग, F.S पर्मानन पांडे, रंजी सिंग, आशिश नंदन सिंग, अभिशेक, अमिश सिंग, राज कुमार, परदीब गौर, निर्भाय राय, अन्नु सिंग, धनन जै पांडे सहित, फायर सर्विस के अधिकारी एवम जवान मौझूद रहे इस सम्मन में गुरकपूर निउस से बा अंडे, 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 पार अजाकी ustalar पारोग पारा पाल कि ये अरत आकी अंध सब्सक्राण झार ये पार अार बंदे! बंदे! अरत मताकी, साथमे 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 साथम Honig भंदे! पन्दे! ऑंदे! बंदे! पूरा तिरंगा यात्रा निकाल कर पूरे भारत वर्ष में, पूरे देश में, पूरे प्रदेश में, पूरे गाउं में, पूरे सहर में, हर घर पे तिरंगा लहरा जाए और अमरित महोसो पर्व को बड़े हर्सो ला से मना जाए आजादी के 75 में, अमरित महोसो कारिकरम के तहट भारत स्काउट और गाइड गुरकपूर इकाईद्वारा राज की जुबली इंटरकाले से तिरंगा साइकिल यात्रा निकाली गई, जिसका शुबारम जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के सचिव तेवेंद कुमार दुतिय ने किया, जिसके समन्द में D.I.O.S. ग्यानें सिंग भधोरिया ने बताया कि पूरा देश आजादी का अमरित महोसो मना रहा है, 14 अगस्त को भारत भाजन हुआ था, उस विभीशिका से हमारे देश का नुकसान हुआ था, जिसकी याद में तिरंगा साइकिल यात्रा निक कर सकें, इस समन्द में गुरकपूर निउस से बात करते हुए D.I.O.S. ग्यानें सिंग भधोरिया और जिला विधिक सेवा प्राधी करण के सचिव देवेन कुमार दुतिये ने कहा, ठाथ को डोलकार मात को चो यह ऑन संब मात की यह voilà बात की यहाई हुआ थी इहना आई गल्य सिंग बद्गार ने वाज़ल सब्ग्राफजात अभी आपी यहाई मैंद मात की यह Hackane आइये दूल वे रहाएं। इनके पिछे होना है। यह पाईएक के पिछे हो जाना है। अब उद्रा कणि लिजाएब। त्रौ निकलतर हो निकलतर हो म अड़ैसी मेफ़। तौर राया इक के बिचे हो भीच दसने करना है। और आजबे। कर दो कर दो मैं तरрок जाइंस नला के दो शुल मैं जा जा है करो कर दलो कर दो! ये गार्णी। जा गार्णी। जा जा गार्णी। जा जा हैं उा जा कें ईयाो जानारी। जा हैं जा हैं ऑdu médiक ex क司 बने जा हैं अंगल मात्रों की ये बंडे मात्रों वारत अजादी के अम्रोसों मना रहे हैं 11 अगस्ट से लेकर 17 अगस्ट तर आज 14 अगस्ट है 14 अगस्ट को भाद बर्से एक पाकिसना लाग देश मना था उस विविष्का से जो नुपसान हुआ था उससे हमारे देश मेरे प्रोहा पड साइकल यात्रा निकाल रहे हैं अगस्ट लगाने का उदेश ही है कि अपंदा कर 17 से पहले हमारे देश के लिए दिनों अपनी कुर्बानी दी थी उनको उनको याद करते ही हुए उन्होंने जो काम देश के लिए किया उससे घर-घर के लोगों अनकारी हो जाए पर हमारा ज घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर-घर- प्रतेग बच्चा सब लोग अपने देश के प्रति संबान प्रकट करें और वो उसके देश के प्रति उसके इतिहास के सब जान सकते हैं भारती जनता पार्टी की कारिकरताओं दुआरा इवन महानगर अध्यक शाजी इसकुपता के निर्थत में चाउनहाल अस्तित नगर निगम परसर से मौन जुलूस निकाल कर विवाजन विविश्का इसमिती दिवस मनाये गया जो महानगर के दिन द्याल नगर मंदल आज से निकल कर गोल घर काली मंदिर सरदार वरलभाई पटेल की प्रितमा के पास जाकर समाप्त हुआ जिसके संबंद में महानगर अध्यक्षा जिसकुप्ता नहीं बताया कि 14 अगस्त को विवाजन विविश्का इसमिती दिवस मनाये जाता है ताकि हमारे देश के आम नागरिकों के अंदर देश भक्ती की भावना पैदा हो और आज के दिन सभी ग्रांतिकालियों को नमन करते हैं और इसी संदर्व में हम सभी भारतिय जनता पार्टी महानगर के कार करता हूँ द्वारा मौन जुलूस निकाला गया इस उसर प्रड महानगर उपाद्यक्ष ब्रजीर स्मरी मिश्रा मंडल अध्यक्ष सिद्धानतो गोश कौरवतिवारी मनु जैस्वा जितेंदर शौरी अवदेश अग्रहरी रुपेश कुपता सहित अनि भारतिय जनता पार्टी के कार करता मौजूद रहें इस संबंध में गुरकपुर नियूस से बात करते हैं महानगर उपाद्यक्ष ब्रजी इस कुपता ने कहा आज बिवाजन बिविशिका इसमरीती जीवस है आज के दिन 14 अगस्त 1947 को हमारा देश बटवारे की दंस जहला था लाखों लोगों बेघर हो गएते हज्जारों हज्जार की संख्या में कतले आम हुएते आज का दिन हमारे देश के लिए बिवाजन बिविशिका के रूप में हम सभी इसको इसमरीती दीवस के रूप में मनाते हैं ताकि हमारे देश के आम नागरिक जान सकें कि आज 1947 में आज के दिन क्या हुआ था ताकि हमारे देश के आम नागरिकों के अंदर देश भक्त की भावना पैदा हो और आज के दिन हम उन ग्यात अग्यात सभी करांधिकारियों को नमन करते हैं और आज इसी उपलक्ष में भारती जनता पार्टी महानगर के सभी दसों मंडलों में मौन जलूस आज निकाला जा रहा है ताकि हम उन ग्यात अग्यात अपने देश के जवानों को नमन कर सकें बहुत बहुत धन्यवाद। गोरकपूर न्यूज में आज के लिए बस इतना ही चाने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अपने वाले तीन अभ्यूकतों को गैंपिरिगन स्थाने के पुलिस ने 24 घंटे के अंदर किया ग्रिफतार लूट का एक मोबाइल पर्स वाहन की चाभी एक मोटरसाइकल किया बरामत भेचा जेल। सुतनता दिवल्स पर गुरकपूर रचेगा देशब्रक्ति का नया एतिहास विश्व इस्तरिये परेटन केंदर रामगरताल पर रास्ट्रुगान के एतिहासिक आयोजन की है तैयारी। तिरंगा लेकर शामुहिक रास्ट्रिगान गाएंगे एक लाख लोग, चशने आजादी पर परेटन संग, उम्रेगा देश प्रेम का जवार, एक लाख लोग हाथों में तिरंगा लेकर गाएंगे वंधि मात्रम और जनगर्मन। ग्राम पिप्रा मुगलाना में एक महिला का शतुधन निशाद के खेत्र में गाड़ा मिला शव, मौकी पर पहुँची पिप्रा इस्थाने की पुलिस ने शौको कबजे में लेकर भेजा पोस्ट मॉर्टम के लिए, स्पी नौर्थ ने कहां मुर्टक की मा की तहरीर पर दामाद की उपर दहीज हत्या का मुकद्ण पंजिक रितकर की जा रही है विधिक कारिवाही। सुतंता दिवस पर सभी भीर भाड़ वाले शेत्रों में पुलिस की रहेगी ड्यूटी अराजक तत्तों पर पुलिस की रहेगी नजर ADG जोन ने कहां बिना पर्मिशन के ना निकाले कोई रैली या जुलूस। आजादी की 75 अमरित महसो कारेकरम के तहट ADG जोन अकिल कुमार ने 112 के PR वी वाहन के तिरंगा रैली को चंडी दिखा कर पुलिस लाइन से किया रवाना तिरंगा वाहन रैली का तेनुआ प्लाजा पर जिलादिकारी व एसस्पी ने धुजा रोहर कर किया समापन विवाजन विवीशिका इसमिती दिवस के औसर पर शांस्क्रितिक एवं सूशना विभाग द्वारा अभी लेक एवं छाया चित्र प्रदर्शनी का किया गया आयोजन भाजपा के चेत्री अध्यक्ष डॉक्टर धर्मेंदु सिंग ने चाया चेत्र प्रदर्शनी का फीता काट कर किया शुभारम कहा 14 अगस्त को भाजपा मना रही है विवाजन विवीशका के रूप में प्रदर्शनी के माध्यम से विवाजन को किया जा रहा है प्रदर्शित आजादी की 45 सतनता दिवस की पूर्व संधिया पर सपाईयों के द्वारा जिलाद्ध्यक्ष अधीश यादों के निर्थितों में पार्टी कार्याले से गांधी प्रतिमा तक निकाला गया पैदल तिरंगा यात्रा अमर शहीदों के बलिदान को किया गया याद महिला पुलिस कर्मियों द्वारा पुलिस लाइन से निकालेगी तिरंगा यात्रा को एम्स गुरखपूर की डिरेक्टर डॉक्टर सुरिखा किसोर ने हरी जहन्दी दिखा कर किया रवाना कहा हर छेट्र में महिलाओं का समाज में पूर्ण रूप से समानांतर है योगदान किया गया आयोजन कहां महिलाओं की आय को दुगना करने के लिए संगोस्टी का हुआ आयोजन आजादी के 75 वी वर्सगात योम आजादी के अमरित महस्तों के उपलक्ष में फायर सर्विस द्वारा निकाला गया भवत तिरंगा यात्रा आजादी के 75 वी अमरित महस्तों कारेकरम के तहत भात स्काउट और गाइड गोरकपूर इकाई के द्वारा निकाला गया साइकल तिरंगा यात्रा देश को आजाद कराने वाले वीर अमर्शहीदों को किया याद और विभाजन विभीशिका इसमिती दिवस पर भार्टी जन्ता पार्टी के कारेकरताओं द्वारा निकाला गया मौन जुलूस कहा 14 आगस्त 1947 को लाखों लोग बेघर और हजारों की संक्या में कतल हुए थे उसी के संदर्व में मनाया गया विभाजन विभीशिका इसमिती दिवस ना सरकार मेरी है ना रौब मेरा है ना बड़ा सा नाम मेरा है मुझे तो बस एक छोटी सी बात का गौरव है मैं हिंदुस्तान की हूँ और हिंदुस्तान मेरा है अब मुझे दे इजाज़त नमस्कार